मंध्य प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी अद्यक्ष पूर्व मुक्यमंत्री कमलनात के नेदेश आनुसार मंध्य प्रदेश में सभी जगह गांधी चोपाल का आयोजन किया रहा है गाडरवारा में भी कॉंग्रेस कमिटी के द्वारा पुरानी गल्ला मंडी में गांधी चोपाल का आयोजन किया गया विधायक सुनिता पटेल ने कहा कि भाजपा की जो नीती और कूनीती है वह जनता तक पहुचाएंगे महंगाई बहुत चरमस पर पहुच गई है देश में युवा बेरोजगार हो गया है महिलाए घर के बजट की महंगाई के कारण बहुत परेशान है गाव के सडकों की हालत बहुत ज्यादा खराब है सभी जगा गांधी चोपाल के माध्यम से भाजपा सरकार ने क्या कारे किया है वह कॉंग्रेस पार्टी ने क्या कारे किया है यह जन जन तक चोपाल के माध्यम से अपनी बात रखेंगे कॉंग्रेस पार्टी के बरिष्ट नेता अशोक काबरा ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी की पुरानी सपलताए एबं मोधी सरकार की विफलताए चोपाल की माध्यम से जन जन तक पहुचाएंगे गांधी चोपाल के जीला समन्वेक जाई पाठक गाडरवारा ब्लॉक समन्वेक अवदेश रुशिया के मुरभार में चोपाल का आईजन किया गया दो अक्तूबर गांधी जी जैनती की पूरवे मंद्रवेक प्रदेश कांगरेस कमेटे की दुबारा गाडरवारा नगर में गांधी चोपाल का आईजन किया जा रहा है आज के इस दिन जो गांधी चोपाल का कारिटम किया गया है जाता कि मैं समझता हूं कि गांधी चोपाल जो कॉंग्रेस की पुरानी सफलताएं रही है और आज जो मोधी सरकार की आठ साल की विफलताएं है उनको लोगों के सामने चोफ़ि नाशनल लेवल का बीडिया और टी वी चैनल इसको प्रसारित नहीं कर रहे हैं आप लोगों के जैसे टीडी चैनल तो हम लोगों को ज़रूर प्रसारिद करने की कोशिच कर रहे हैं, यह निस्पक्ष तरीके से आप जो खबरें सब जगे पहुंचा रहे हैं, आपके स्टेट मीडिया की तरीके से, लेकिन यह नेशनल मीडिया कुछ नहीं कर पा रहा है, इ कई देश जा रहा है, गे अर्थ मेवस्ता की क्या स्थति है, देश की डॉलर रुपेर की क्या स्थति है, महंगाई, बेरोजगारी की क्या स्थति है, हर चीज को तो तो ऑच्छे, ऐने मिठाए, ऐने करवी चीज में वी गुड़ बाते libraries के के बताया रहा है, जबकि हम वो कि वो गुड़ की परत हटा कर वास्तविक चीजें लोगों के सामने आए जैसे कि भारत जोड़ो यात्रा इतनी विशाल यात्रा चल रही है लेकिन उसका कहीं कोई जिकर एक लाइन तक का नहीं हो रहा है नेशनल टीवी पे या नेशनल मीडिया पर तो यह चीजें पहुंच करोड़ों के सामने ला सके लोगों को बता सके इस लिए यह चौपाल का कारिक्तम रखा गया है कि गाओं गाओं में चौपाल के माध्यम से हम गमीनी हकीकत और वात्विक्ता लोगों के सामने बता सके मद्य परदेश कांग्रिस कमेटी के द्वारा यह गांधी चौपाल इसका मूल उद्देश के बरत्मान समय में परदेश पर जो समस्या उसका घनीभूत आवरन चड़ा हुआ है उस आवरन से लोगों को मुट्टी दिलाना समस्या और उसके समधान की दिसा में एक पहल करना एक आम जन्जागन पैदा करना जन्जागरती लेकि आना आम आदमियों को सासन की वह गलत नीतियां जिनका परतिकार नहीं कर पा रहा है उस परतिकार के लिए लोगों के लिए संबल देना सक्ति प्रदान करना ताकि हम आने वाले कल में एक नए रूप में एक नए संग्ठित रूप में नए विचारों के साथ इस प्रदेश के विकास के लिए एक नए परिवासा एक नए आधाम सुनुस्चित कर सकें और में समस्थ चहत्र वासियों से यही कहना चाहता हूं कि हमारा यह जो गांदी चौपाल कारिकरम है इस गांदी के नोलन चाहिए हम एक चंजागल परदा करना चाहते हैं हम यह कि हमारे एक नए क्सक्राइब। इन तो परिणाम बड़ा होना चाहिए और हम उसी परिणाम के लिए आम जन जन तक जाएंगे एक ग्रामीर लेविल पर जाएंगे कि भारत एक ग्रामों का देश है तो हम इस सरकार की जो बिक्टांकारी नीतिया है इस सरकार की जो लोगों को तोड़ने की नीतियां हैं इन नीतियों के खलाप एक जन अंदुलन पैदा करना चाहते हैं ताकि इस देश को और इस पुरदेश को एक सुरक्षित और आने वाले कल के एक अच्छे निर्माण के लिए हम एक जुम्मिधार लोग सावित हो सके गांधी जी की चौपाल का कारिकम हम लोग सुनिस्चित कर रहे हैं हमारे जो समन्वेक बने हुए हैं हम लोग एक मीटिंग करेंगे और मनलग स्जेक्टर वाले सब बैट के चर्चा करेंगे कि विधान सामा में किस-किस जगह पर किस-किस तारीक को होना है उसे साफ से अपना कारिकम तयार करेंगे और जो भजापा की नीती और रीती है उसको जनता तक पहुचाएंगे कि जनता कितनी तरस्त है आज मेंगाई से आज वा रोजगार के लिए तरस रहा है महिला आए आज घर में गैस से कितना परिसान हो रही है मेंगाई से परिसान हो रही है गाउं मे सबक seguinte खराव कि लोग परिसान हो रहा है इन सारी चीज़ों को बताएंगे कि भजपा ने जो में बताएंगे कि कांग्रेस ने क्या किया है बाजपां ने क्या शुर। फ्र में बात करاجंगे पैस के ऑनलो जोने दंद वन को अबिशन में प्रिंग ऩॉ बता रहा ही है मोदी जी को, मोदी जी इतने प्रफुलित हो रहे थे, बोलते थे कि कांग्रेस समाफ्त हो गई, लेकिन जब भारत जोड़ो यात्रा चली तो मोदी जी भी भैवी थे, कि इतनी बड़ी यात्रा निकली है, जनता त्रस्त है, आज उनकी समझ में आ रहा है, इस यात्रा का हम भी परचार परचार गाउंगाओं में लोग देख रहे हैं, आज मीडिया के द्वारा देख रहे हैं, पेपर में पढ़ रहे हैं, कि यात्रा चल रही है, तो हर कांग्रेस की मन में एक उत्साह जागा है, एक उमंग जागी है, और हर एक जागरुक समझ रहा ह है कि सियात्रा का लोगों को कितना फायदा मिलेगा गाडर वारा से संजे गुपता की रिपोर्ट